हेलो एप्रिवान वेलकम टो मैं चैनल फोमेंस स्टाइल अप मैं हूँ मंजूर बिक्नस के लिए मैं लेकर आगई हूँ प्लेट्स बनाने की तीन बहुत ही आसान सी ट्रिक जिनकी मदद से आप किसी भी टाइप की फैब्रिक की प्लेट्स आसानी से बना सकती हैं अपनी साड की अपनी साड़ी लेली है साड़ी वेयर करने से पहले पेटी कोट फुटवेर अड ब्लाउच हमने वैयर कर लिया है और यहाँ जो मेरा पेटी कोट है यह शेप वेयर पेटी कोट है तो इसका जो बाइंग कोड है आपको नीचे डिस्क्रिप्स on box मिल जाएगा और यहां सामनी की तरफ है तो मैंने सामनी ही बांधा है अब हम अपनी साड़ी को खोलेंगे तो देखिए यह वाला पोर्शन हमारी साड़ी का पल्लू है तो पल्लू वाला जो पोर्शन होता वो आपका लेफ्ट हैंड साड़ी की तरफ रहेगा और इसके बाद आपको साड़ी को खोल में टक करेंगे फिर लाफ्ट में अब जो सामने का पाट बचके इसको अच्छे से पेटी कोड के अंदर देखिए फोर फिंगर की हब से इंसर्ट करना है ऐसा करने से फाब्रिक सामने की तब फसके टमी के पास फुली-फुली नहीं देखती है अब देखिए सारी को इस तरी करांड की बेसिक टकिंग कमप्लीट हो गई है अब हम सारी को स्टिके से लेते उसके पलु वाले पॉश्ण पर जाएंगे सीधे पलु वाले पोर्षन पर नहीं जाते नहीं तो कई बार ऐसा होता है कि सारी पीच से उलट-पुलट हो जाती है और हमारा पलू डिस्टर्ब ह हो जाता है अब देखिए पलू आले फैब्रिक को बैक से घुमाते हुए राइट की तफ निकालेंगे और यहां पर जो पलू का दूसरा कॉर्णर दिख रहे से लेफ्ट रंड में पकड़ लेंगे अब हम राइट लेफ्ट कहीं से भी प्लीट उठा सकते हैं मैं यहां पर ल आते हुआ आएंगे तो जो आखरी प्लीट का डार्शन होता है उसको आपको अच्छे से मैनेज करना है कभी भी वह आपकी राइट की तरफ हो तो देखिए यह थोड़ा सा अंदर की तफ जारी मतब इसका डार्शन लव्ट की तरफ हो गया है तो मैं दो प्लीट खोल कर प यहाँ पर थोड़ी सी दूरी पे साइट से हम एक एक प्लीट को पकड़ते हुए जटकते हुए अरेंज करेंगे बहुत ही थोड़ा थोड़ा पार्ट आपको अरेंज करना है ऐसे जटकने से देखिए आगे की प्लीट नजर आती है और आप इसली से इस तरह से अरेंज कर पाइंगी इतना पॉर्षन हमारा रेडी हो गया है अब देखिए अंदर साइड से यह जो प्लीट है नजर आ रहे है तो इसे मैनेज करने के लिए यहां पर देखिए टमी के सामने आपको प्लीट को रखना है पहले प्लीट को हलकी सी चोड़ी करते हुए बाकी की सभी प्ली प्लीट हो गया है तो हम इसे लफट वाले सोल्डर पर रखेंगे और यहां पर देखिए आपको हैंड से पकड़ लेना है लफट वाले एंड फिर से फैब्री को जटकना है फिर साइड से थोड़ी सी दूरी पे एक प्लीट को पकड़ते हुए जटकते हुए अरेंज करना है थोड़ा थोड़ा पार्ट बनाने से प्लीट एक बार में ही बन जाती है अदर्वाज एक बार में कोसिस करने से प्लीट आपको बार बार बनानी पड़ेगी वो डिस्टर्ब होती रहती है अब देखिए पहली प्लीट मैंने फिर से चोड़ी की है क्योंकि अंदर से जो को हलकी सी प्लीट थी बाहर की तरफ नजर आ रही थी इस तरसे मैनेज करते हुए आपको प्लीट बनाना है अब लफ्ट वाले सोल्डर पे लखते हो पल्लू की लेंथ हम देख लेंगे तो यहां पर देखे मेरे घुटने से नीचे है तो कभी भी पल्लू आपको लॉंग ही इसके बाद से सेफ्टी पिन की हब से अपने ब्लाउंज के सोल्डर में पल्लू को सिक्योर करेंगे तो देखे यहां पर जो ब्लाउंज के सोल्डर की स्टिचिंग है इससे एक या दो इंच पैक में जाकर आपको ब्लाउंज के अंदर से सेफ्टी पिन को लगानी है और य सामने तक इसे सेट कर ले ना इस तरह से ताकि बैक साइड में जब आप परलू को इस तरह से ले जाएंगे ना देखिए परलू का अंदर वाला बॉडर बैक से घुमा रही हूं है तो यहां पर बस्टेरिया पर सेट करती है यह अच्छे से सेट होगी और जितनी भी प्लीट से खीचते होई यह अपर सेट करते राइट वाले पेर टक ले कर आना है रहे पोट सेट करेंगी तो यहां पर आपको पकरना है राइट वाले पेर के पास और टिक बहुत सी प्लीटे बन जाएगी मैं दो तीन चार इससे ज़्यादा कभी भी प्लीट्स नहीं बनाती हूँ और देखिए पेटी कोट को थम के अंदर इंसर्ट करते हो फाब्री को पकड़ना है बड़ी से सफ्टी पिन लेनी है और पेटी कोट को लेते हुए जिग्जग स्टाइल में स अच्छे से अरेंज करना है ताकि हीप के साइड से अट्राक्टिव नजर आएं सो यहां पर हमारा हीप वाला पोर्शन भी कम प्लीट हो गया है अब हमारे पास यह इतनी भी साड़िया पच्छी कहीं है ना इनकी हमें प्लीट्स बनानी है क्योंकि आज मैं आपको तीन अल इसे हमें प्लीट उठानी है तो देखिए स्मॉल फिंगर थम से फाब्रिक को पकड़ना है इस तरह से देखिए आप थ्री फिंगर का भी यूज कर सकती हो जो सामने की टू फिंगर बच जाती है इसको कैंशी की तर करना है और उसमें फाब्रिक को फसाते हो वन बाई वन सो यह सबसे सिंपल तरीका है यह आपकी सभी टाइप की फाब्रिक पे काम करती है बट आपको थोड़ी से प्राक्टिस की भी जरूरत होती है तो यह तो हो गया एक तरीका जिसमें आपकी प्लीट इस तरह से बनेगी अब हम अपना देख लेते हैं सेकेंड तरीका तो इसक से चलेंगे तो इसके लिए आपको टमी का सहारा लेना है और देखें राइट वाली हैंड से दबाते हैं स्मॉल फिंगर को निकालना है अब इस ट्रिक से आपको प्लीट गब बनानी है जब आपकी साड़ी काफी ज्यादा है भी हो या फिर आपको चोड़ी-चोड़ी प् तरे कि अंदर से फटेपरी को चोड़ा है इसके पात पहले प्रीट को हम बनायेंगे कितनी चौड़ी हमें घ्रेक अना प्रफ कर सामने रखते हूँ अपको फएंगर यहां पर दबाना थ जतनी ही दूर तक फैलाना है जिनी चौड़ी में प्रीट भाइंगे ृडब आपको फैब्रीक को लेकर आएंगे जो थम के बगल वाले फिंगर उसे दबाएंगे तो इस तरीके से जिग्जग करते हुए आपको फैब्रीक को घुमाते हुए प्लीट्स बनानी है और अभी हमने देखा लाफ थांड से हम कैसे प्लीट उठाएंगे सेम प्रोसेस आपका राइट जाता है तो इसके लिए चलिए हम एक बार देख लेते हैं राइट चारंगु लागे जाएंगे यहां पर देखिए हमें चौड़ी-चौड़ी प्लीट बनानी है तो मैं कि जो small finger है वो इसलिए से निकल जाए मैं left hand से देखिए आपर दबा रही हूं क्योंकि हमारी जो प्लीट है वो right hand से बन रही है इसलिए हम left hand से दबाते हुए इन प्लीट को बना रहे हैं अब देखिए जब आप प्लीट बनाते हुआएंगी तो आखरी में आपको हमीशा की तरह थोड़ा सा फैबर्क छोड़ना है ताकि आप अपनी लैंद के एक औरी इससे अजस्ट करके इन प्लीट को टकिंग कर पाएं सो इस तरह से हमारी जो प्लीट बन गई है इने हमें अरेंज करना है अब सो बॉर्डर से बॉर्डर मिलाते हो साथ में half of cm का गया पी रखत पहली प्लीट को खोलेंगे राइट सड़ में जितना अब एक्श्रा फैब्रिक है उन्हां लेकिर प्लीट चोड़ी करेंगे आपकी पहली प्लीट बागे की विश्ली होनी चाहिए अब अंदर से कपा कड़ लेंगे और यहां पर जटक देंगे सो इस तरह से जब आप क्यों करेंगे से फाइदा है कि अगर आपकी प्लेट्स पर पर जाए तो निकलने की डर नहीं होती है यहां पार देखिए मैं साड़ी पिंट की अब से सिक्योर कर सकती है यहां पर कि थोड़ी-सी दूरी साइट से उन वण प्लीट को अरेंज करेंगे एंड यहां आप देखिएगा एक चिम्टी से जो कपड़े सुखाने वाली चिम्टी है उससे मैं सेक्योर कर रहे हूं अब जो फुली फुली है इसे हैंड से प्रेस करेंगे ताकि अच्छी से बैठ जाए इसके बाद हम नीचे की तरफ आएंगे और फिर से सेम प्रोसेस से एक प्रेट क पकड़ते हुए अरेंज करेंगे यहां पर जो फॉस साइट कीताफ हमारा प्रीट है इसे हमें पुह थी अच्छी से प्रेस करना है तो टाइटली से अपको दबाना है ताकि बिल्कुल अच्छी से बैठ जाए ऐसा करने से आपकी प्रीट काफी लंबे टाइम तक सेट रह है इस फापरी को हम बात में मैनेज करेंगे अभी हमारी जो प्रीट है इन्हें हम नेवल के ठीक सामने रखते हुए अरेंज करेंगे जितना पाथ हमें टकिंग करना है वहीं पर तो देखिए इस तरह से अरेंज हो जाने के बाद नेवल के ठीक सामने रखते हुए इन प्र करने के बाद थोड़ा सा शेक करेंगे ताकि फैब्रिक अंदर तक चली जाए अब देखिए हमारा हिप पे जो प्लीट है इसे आपको ठीक कर लेना है और जो राइट साइड की ताफ एक्स्ट्रा फैब्रिक है से थोड़ा सा खीचना है और इसके बाद ट्विस्ट करते हो कम पेन पाथा उसे अच्छी से टकिंग कर लेना है अब यह आपका पलू से कवर हो जाएगा इसके बाद जो पलू की प्लीटे दिख रहे हैं आपको इक बार फ्यू से इने ठीक कर लेना है और यहां पा जो एक्स्ट्रा के हमने स्याफ्री पी लगा रखी थी इसे हम की जरूरत है सो आई होग की वीडियो आपके लिए हलफुल रही हो मेरा रापिंग स्टाइल अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा इसी तक कि और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा साथ में बना आक आम